Hi guys, welcome back to my channel beautywith_kanika. So कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, आज मैंने किया है ये गो टू MAKEUP LOOK। तो आप पूरी वीडियो देख के जाना और बताना कि गो टू MAKEUP LOOK कैसा लगता है। और आ, अगर आप भी कहीं जाएं तो ये इजी पीजी सा सिंपल MAKEUP LOOK आप देख सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है। और आप मास्क, मास्क भी वेयर कर सकते। और मैंने कुछ नए प्रोडक्ट्स, अ, ट्राई करे हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपको अच्छे लगे। उसका फुल रिव्यू मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। मैंने जो myantra से अपने लिए मेकअप मंगवाया था वही मैंने सब कुछ यूज़ करके इस MAKEUP LOOK को क्रिएट किया है। एक ग्लोई पिंकिश MAKEUP LOOK है जो मेरे ड्रेस के साथ भी मैच करता है और हर आउटफिट के साथ जाता है। एक ब्राउन टोन और एक ये, अ, pinky tone MAKEUP LOOK। सो बहुत इजी है, नो लाइनर नो काजल, सिर्फ मस्कारा है, आईब्रोज है एंड that's it. और जो भी फेस का फेस मेकअप है तो आप पूरी वीडियो देख के जाना। और, अ, मैंने ये बॉडी लोशन लगाया है, ये गुड वाइब्स का green tea, good vibes green tea body lotion. तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है और स्मेल सो गुड और आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अगर आप बॉडी लो-, लोशन लगाते हैं तो आपको एक बार ये वाला ट्राई कर, इसमें बहुत सारे वेरिएंट्स भी हैं, so if you want to try तो आप ये भी ट्राई कर सकते हैं। एंड, uh, मैंने बहुत टाइम बाद वीडियो बनाई है because, um, मेरे पास टाइम नहीं था। सो मैंने सोचा why not हम दोबारा से स्टार्ट करें अपनी वीडियोस और अब स्किप नहीं करें, रेगुलर वीडियोस आएगी तो please watch my videos. So and अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe to my channel, it means lot.
तो गाइस स्टार्ट करते हैं हम टोनर से। ये मैंने तुलसी नीम वाला टोनर लिया है गुड वाइब्स का। इसको अच्छे से स्प्रे कर लेंगे, सारे पोर्स वगैरह आपके, अ, नॉर्मल हो जाएं, उसके लिए हमें हमेशा टोनर यूज़ करना चाहिए। और अब हम लेंगे ये वाओ का skin science, um, aloe vera gel. Next हम यूज़ करेंगे, उसको अच्छे से सिंक इन होने दीजिए। उसके बाद हम mamaearth का ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र यूज़ करेंगे। आपको अपनी स्किन को प्रेप ज़रूर करना है, तभी आप मेकअप अच्छे से ग्लाइड कर पाएंगे। नेक्स्ट हम यूज़ कर रहे हैं wet&wild का मैट वाला प्राइमर, और इसको हम जहाँ जहाँ आपके पोर्स हैं वहाँ आप इसको फिल करिए, लगाइए, जैसे टी जोन होता है, चीक्स होता है, जिसके जहाँ पे भी पोर्स हैं। और फिर हम लेंगे ये सुपर, अ, सुपर स्टे कह रही हूँ, लॉरियल की 24 आवर्स स्टे फाउंडेशन। इसको आप जैसी लगाएं वैसे ही ब्लेंड कर लीजिएगा। ये बहुत जल्दी, बहुत जल्दी सेट हो जाती है फेस पे और फुल, फुल कवरेज है। सो मुझे फुल कवरेज, अ, फाउंडेशंस बहुत पसंद है because of, कि सबके अपना अपना लाइक डिसलाइक्स होते हैं। सो, मेरे जो फेस की इश्यूज़ चलते रहते हैं उसके हिसाब से मुझे फुल कवरेज बहुत बढ़िया लगती है। अगर आप ये थोड़ी सी भी ले लोगे, जैसे मेबलिन की सुपर स्टे है, वो भी अगर आप थोड़ी सी भी ले लोगे तो आपको अच्छी कवरेज दे के जाएगी, आपके जितनी भी चीज़ें हैं उसको अच्छे से हाइड कर देंगी। पिंपल्स हैं या आपको रिंकल्स हैं या कुछ भी है फेस पे, तो सेम मेरे साथ भी यही दिक्कत है। अब नेक्स्ट मैंने लिया सुपर स्टे का मैट कॉम्पैक्ट। इसको मैंने अच्छे से पहले अपने आईज आईलिड्स पे, अपनी अंडर आईज़ पे लगा लिया, उसके बाद फुल फेस पे लगा लिया। अब यह मेकअप रेवोल्यूशन की पैलेट जिसमें न्यूट्रल पिंकिश और न्यूट्रल टोन्स हैं, ब्राउन टोन्स, उससे मैं अपना फुल फेस मेकअप करूँगी। जैसे कि मैंने कंटूर ब्राउन्जर इसी से एक ब्राउन शेड लेके इसी पैलेट से किया है। आप देख सकते हैं, आपको अपने फेस को स्ट्रक्चर करना बहुत ज़रूरी होता है। आज आजकल बहुत इन है कंटूर और ब्राउन्जर करना। सो, अगर आप कहीं पे भी जाओ, अभी मेरा गो टू लुक है, थोड़ी सी शॉपिंग पे जाना है, थोड़ा इंजॉय करने जाना है ऐसे, तो थोड़ा सा स्ट्रक्चर देना फेस को बहुत ज़रूरी होता है। अपलिफ्टेड सा लगता है फेस आपका। तो आप थोड़ा सा चिन एरिया में बिल्कुल लाइट सा कर लिया कंटूर। नेक्स्ट नोज़ पे भी किया था मैंने। अब मैं लूँगी ब्लश ऑन। सो मैंने इसी पैलेट में से पिंक ब्लश लिया और उसको अपने फेस पे लगा लिया, बिल्कुल लाइट ब्लश ऑन लगाया मैंने और साथ में कंटूर के साथ मिक्स कर लिया, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अच्छे से ब्लेंड करना है आपको, दोनों चीज़ों को साथ ब्लेंड कर लीजिएगा तो एक बहुत नेचुरल सा लुक आता है। नेक्स्ट हम यूज़ करेंगे मस्कारा। ये हाइपर कर्ल का मस्कारा है और बहुत रिजनेबल रेट का है। अगर आप उसके टू कोट्स भी लगाते हैं अपने लैशेज़ पे, सो इतना अच्छी लैशेज़ लगती है कि आपको फेक लैशेज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुझको फेक लैशेज़ ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैं नेचुरल लैशेज़ पे ही अच्छे से मस्कारा लगा लूँ, बहुत बढ़िया रहता है। नेक्स्ट हम हम ये दो पिंक शेड लेंगे, एक में थोड़ा सा शिमर था, एक बिल्कुल नॉर्मल पिंक था। दोनों को लेके हम अपनी लिड की क्रीज पे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। देखिए इनर से आउटर तक जाएंगे क्रीज के और अच्छे से उसको ब्लेंड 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 करके जो भी लिड थोड़ा बहुत बच जाएगा वो उसको छोड़ दीजिएगा, ब्लेंड करते दीजिएगा। जितना जितना ब्लेंड होगा उतना सुंदर लगता और नेचुरल लगता है, पिंकिश टोन लगता है। देखिए कितना नेचुरल लग रही है। और उस इसके बाद ये फाउंडेशन इतनी अच्छी लग रही थी ना, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स बाद इतना अच्छा ग्लो आ रहा था इस फाउंडेशन को लगाने के बाद या इस ये फुल मेकअप करने के बाद हाफ एन आवर के बाद बहुत अच्छा ग्लो आ रहा था। नेक्स्ट अब हम अपनी आईब्रोज़ करेंगे। आईब्रोज़ आप गो टू MAKEUP LOOK में लाइट कीजिएगा, पार्टी फंक्शंस या किसी शादी के मैरिज वगैरह पे जा रहे हैं तब हैवी रखना अपनी आईब्रोज़। पर आईब्रोज़ ग्रूम करना बहुत ज़रूरी है, आईब्रोज़ ज़रूर बनानी चाहिए। नेक्स्ट हम लेंगे लिप, लिप लाइनर। ये ग्लैम 21 की लिप लाइनर है और इसको हम अच्छे से पहले शेप बनाएंगे, इसको थोड़ा थोड़ा फिल कर लेंगे। फिर नेक्स्ट हम इसके ऊपर मैं, अ, आधी आधी मैंने इसको लिप लाइनर को अपने लिप्स पे लगा लिया। अब मैं ये काइली की, अ, लिपस्टिक लूँगी। ये पिंक, बेबी पिंक कलर का शेड है। पिंक फैमिली बहुत ज़्यादा है, डार्क भी है, लाइट भी है, मजेंटा में भी है, बहुत सारे वेरिएंट्स हैं पिंक के। तो पिंक तो होने ही चाहिए हर किसी के पास, पिंक में बहुत सारे कलर्स होने चाहिए, दैट आई फील। नेक्स्ट ये मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लग रही थी मेरे ड्रेस के हिसाब से, मतलब ज़्यादा कलर डार्क हो गया था, तो मैंने इसको न्यूट्रल करने के लिए काइली का एक दूसरा बीच सा कलर लिया और मैंने इसको अपने लिप्स पे लगा लिया। तो ये बहुत अलग सा कलर है। जब भी आपको ज़्यादा अपनी लिपस्टिक लगे तो उसको टोन डाउन करने के लिए आप ये लिप लिपस्टिक ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
सो गाइज, अब मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye guys.